जबलपुर में रहने वाली छत्तीसगढ़ के खैरागढ़ की राजकुमारी स्मृति देवी के घर इन दिनों ब्रह्म कमल खिले हुए हैं, जिसे देखकर राजकुमारी स्मृति देवी और उनके पति रजत भार्गव की खुशी का ठिकाना नहीं है। इतना ही नहीं, एक साथ सात खिले ब्रह्म कमल को देखने और उनकी खुशबू का एहसास पाने नयागांव सोसाइटी के लोग सहित विदेश में रहने वाले लोग भी राजकुमारी के घर पहुँचे हैं। रजत भार्गव ने बताया कि कई सालों से ब्रह्म कमल की एक पत्ती लगाकर हम रखे हुए थे और उन्हें आशा थी कि एक दिन उनके घर भी ब्रह्म कमल खिलेगा और रविवार देर रात जैसे ही ब्रह्म कमल खिले उसे देखकर उनकी मनोकामना पूरी हो गई।
देखिए, ये जो ब्रह्म कमल है, ये एक बहुत ही दिव्य पुष्प है। आज वेदों और पुराणों में इसका उल्लेख होता है कि ब्रह्मा जी जो कमल अपने हाथों में पकड़े होते हैं, वो यही ब्रह्म कमल है। और नॉर्मली ये 4000 से 5000 फीट की ऊंचाई पर पहाड़ों में, हिमालय की वादियों में ही होता है। लेकिन हमारे जबलपुर का क्लाइमेट शायद इनको सूट करता है और हमारे अहोभाग्य कि आज हमारे घर में सात ब्रह्म कमल एक साथ खिले हैं। ऐसा लगता है कि जैसे कि ब्रह्मांड के सप्तऋषि के रूप में आज ये हमारे यहाँ विराजे हैं। तो हम ईश्वर से, ईश्वर का धन्यवाद करते हैं कि आज ये ब्रह्म कमल हमारे घर में खिले हैं और इनका जो महत्व है, ये वैसे भी वास्तु में भी बहुत महत्व है। जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होती है, अगर ब्रह्म कमल का पुष्प आपके घर में खिलता है या उसका पौधा आपके घर में है, वो सारी नेगेटिविटी खींच लेता है। इसकी मेडिसिन वैल्यू भी है। ये जिन लोगों को पैरालिसिस हो जाता है, उसमें इनकी पत्तियों का रस उनके काम आता है। जिनको सांस के रोग हैं, दमा का रोग है या बॉडी में ऑक्सीजन कम हो जाती है, तो जो इनके फूलों से खुशबू आती है, उसकी थेरेपी दी जाती है। तो इस प्रकार से इसके कई महत्व हैं और ये बहुत पुराना और प्राचीन पुष्प है।
अरे हमारे लिए तो बहुत सौभाग्य की बात है ब्रह्म कमल का खिलना। पिछले साल दो खिले थे, इस बार पूरे सात खिले हैं। और सात तो अपन हिंदू में बोलते हैं कि लकी होता है और स्वयं ब्रह्मा जी का निवास और विष्णु जी का निवास इस पुष्प में होता है और शिव जी का प्रिय है ये, तो हमारे लिए तो बहुत सौभाग्य और लक की बात है।
ये कहाँ से लेकर आए थे आप और कितनी सेवा की आपने?
ये पत्ती से लग जाता है और हमारे पड़ोस में दीदी रहती है, उन्होंने मुझे दिया था ये। तो फिर हमने ये दो साल पहले लगाया था। पिछले साल इसमें दो आए थे फूल और इस बार पूरे ये सात खिले हैं। और हमने भी कई लोगों को पत्ती से मतलब इसमें पत्ती में जड़ निकल आते हैं और आप लगा दो तो वो अच्छा, उसका सेवा तो खैर करनी पड़ती है। इसको अपन छाँव में ही रखते हैं, ज़्यादा धूप नहीं चाहिए इसे।
मैं बहरीन में रहती हूँ और अभी छुट्टियों के लिए मैं जबलपुर अपने मम्मी पापा के यहाँ आई थी। अच्छा, पिछली बार मम्मी पापा के यहाँ भी ब्रह्म कमल खिला था, तो मैं बहरीन में बैठे बैठे सोच रही थी कि कभी क्या मुझे अवसर मिलेगा कि मैं भी उसे खिलता हुआ देखूँगी, क्योंकि ये ब्रह्म कमल खिलता हुआ देखना अपने आप सौभाग्य की बात है।
और अभी पापा ने मुझे बताया कि श्री भार्गव जी के यहाँ सात ब्रह्म कमल खिले। मतलब अपने आप में सोचिए, मैं किस्मत वाली महसूस कर रही हूँ कि मेरा सौभाग्य है कि मैं यहाँ इस समय हूँ। मैं जल्दी वापस जाने वाली हूँ, लेकिन जाने से पहले मुझे यह कह सकती हूँ कि मेरी मन की इच्छा पूरी हो गई और मुझे सप्त ऋषि स्वरूप सात ब्रह्म कमल का एक साथ दर्शन हुआ। तो मैं।
दोस्तों News Track Live के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए इस बेल आइकॉन को प्रेस करें।